आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
अमरोहा में एक परिवार के सात लोगों की हत्या करने वाला सलीम आगरा की सेंट्रल जेल में पांच साल रहा था। इसके बाद उसे बरेली जेल में शिफ्ट कर दिया गया। पूरे परिवार की हत्या करने के आरोप में सजा काट रही शबनम और उसके प्रेमी को फांसी होने वाली है। इस फरवरी माह में फैसला आने के बाद मथुरा की जेल में शबनम को फांसी दी जा सकती है। अमरोहा के बावनखेड़ी में एक ही परिवार के सात लोगों की हत्या करने वाला सलीम आगरा की सेंट्रल जेल में रहा था। बताया गया है कि शबनम नामक युवती ने प्रेम संबंधों में बाधक बने अपने ही मां बाप, दो भाई, भाभी, मौसेरे बहन के साथ सात माह के भतीजी की हत्या कर दी थी। परिवार के लोगों को पहले खाने में नशीला पदार्थ खिलाया गया, फिर कुल्हाड़ी से प्रहार कर मौत की नींद सुला दिया गया था। करीब ग्यारह साल पूर्व हुए जघन्य हत्याकांड के बाद पुलिस ने शबनम और उसके प्रेमी सलीम को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। बाद में दोनों को सजा सुनाई गई। सलीम को केंद्रीय कारागार भेजा गया था। 2010 से 2015 तक सेंट्रल जेल की चार दीवारी के अंदर रहे सलीम को बरेली जेल में शिफ्ट कर दिया गया। साक्ष्य के आधार पर शबनम को फांसी भी हो सकती है। इसी फरवरी या फिर मार्च के प्रथम सप्ताह में फैसला आने वाला है। बताया गया है कि फैसला आने पर शबनम को मथुरा की जेल में फांसी हो सकती है। कोर्ट ने अगर फैसला सुनाया तो हिंदुस्तान में पहली महिला को किसी मामले में फांसी दी जाएगी। हालांकि शबनम अपने ग्यारह साल के बेटे का हवाला देकर फांसी की जगह सजा की मांग कर रही है। फिलहाल शबनम के बेटे की देखभाल कॉलेज में साथ पढ़ने वाला मुंहबोला भाई कर रहा है। आगरा की केंद्रीय कारागार में दूर दराज से सजायाफ्ता कैदी निरुद्ध हैं, लेकिन शबनम को मथुरा की जेल में फांसी हो सकती है। इसको लेकर अमरोहा का सलीम सुर्खियों में आ गया है। Umesh Sharma, Sea News Agra.